बिवाडी के UIT फेस्थर ठाना अंदरगत आज दिन रविवार करीब चार बजे साथल का गाउ में मामूली सी बात को लेकर अवैद गांजा तसकर ने एक युवक पर करीब आदा दर्जन से जादा चाकू से हमला कर दिया मही चाकू से घायल युवक का भिवाडी के जिलास पताल में इलाग चारी है युवक के साथी पर हमला करने लगा तो युवक वहाँ से अपनी जान बचा कर माग गया ये पूरा मामला अवैद गांजे को लेकर हुई वारदात है इस मामले को लेकर भिवाडी युवाडी फेस्थर थाना अदिकारी सचिंट शर्मा साइद पुलिस के जवान मोके पर पहुँचे हैं और जानकारी जो टाका चार्ज करने में चुट गए हैं पीडित सुरेंद्र सिंग ने बताया कि पहले से ही वहाँ पर दो युवक खड़े हुए थे और मामूल इसी बात को लेकर गांजा बेशने वाले ने मेरे उपर तावर तोड चाकूं से दस से बारा बार हमला कर दिया मेरे साथी को भी माणनी की कोशिश की पर वो बहां से भाग गया पीडित के साथ ही प्रवीन ने बताया कि किसी बात को लेकर दोनों में कहा सुनी हो गई जिससे गांजा बेशने वाले ने सुरेंडर सिंग पतावर को चाकूं से आदा दर्जन से जादा बार हमला कर दिया वही मौके पर एक भाइक वाले को रुखवा कर अपने साथी सुरेंडर को विवाड़ी जिलास पताल लाए है जहां पर डक्टर इलाज कर रहे है फिलहाल इस चाकू बाजी की वाज़ात के बार पूरे इलाके में संसनी फैल गई है और इलाका थाना पुलिस इस पूरे मामले में नजर बनाए हुए है फिर मेरे पर चलाया पिर में पीछ आटाओ तीच आटने बाद में देती इसकी इहानत गंबी रहे है बहार गया हुए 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 है फिर पुलिस को सुचना देती है गांजी देदी बाइजी में वहां पे खड़ा था हूं वो लड़ कहा है वो गांजा बेख चाहिं अवतर काम करता है अच्छा पर पर इसके लिए बहुत हूं कितने चाकू के बार किया आपके साथ और कौन था अकेले थे वो कौन थे वो कितने लोग थे दो लोग एक भाग गया था कितने बजे की बात है यह बात है यह बात है भी आदा गंट है पर इसको सुचना देदी थी आपके को यह आए आपके पास अभी आपके गया